हेलो बच्चो स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी टाइम में तो बच्चो बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है इस वक्त की MP बोर्ड के रिगारिंग तो बच्चो ये जो आर्टिकल अभी के अभी थोड़ी तेर पहले ही लिस्ट हुआ है दैनिक भासकर पे इसने सब की आँखें खोल दी है सर चकराने वाला ये आंकडा निकल के आ रहा है बच्चो इसमें सब के सब फैसले बदल जाएंगे मैं पूरा आर्टिकल पहले आपको बढ़ाता हूँ फिर आपको सारा सार समझाओंगा कि क्या क्या होगा तो अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे चलो पहले आर्टिकल बढ़ाता हूँ आपको बचो कोविड संक्रमन की रफतार अब और तेज हो गई है ऐसे इसलिए क्योंकि बीते आर दिन में कोविड संक्रमन की स्पीड 1600 परसेंट बढ़ी है 31 दिसंबर को प्रदेश में कोविड पॉजिटिविटी दर जो थी वो 0.13 परसेंट थी जो साथ जनवरी तक बढ़के 2.13 परसेंट हो गई है इसी कारण तीसरी लहर में संक्रमन दर के बढ़ने से पॉजिटिविटी रेड जो है वचो 25 के पार होने के खत्रे से इंकार नहीं किया जा सकता जानकारों के अनुसार तीसरी लहर का पीक जो है वो 31 दिन में आएगा तब परदेश में रोजाना और सतन अधिक्तब 30 जार से जादा मरीज मिलेंगे उलेखनी ये है कि करोना की पहरी लहर का पीक परदेश में संक्रमन की शुरुआत के छे मिने बाद 21 सब्तंबर 2020 को और दूसरी लहर का पीक जो था वो 56 दिन बाद 25 अपरायल 2021 को आया था तो बच्चो ये जो निउस निकल की आई है इसने सबकी आखे खोलती है जो ने आखड़ी निकल के आ रहे हैं कि जो कोरोना है वो बहुत ही जादा तेजी से मध्यपरेश में बढ़ता जा रहा है तो बच्चो बात करते हैं आपके ए सब्सक्राइब हो सकते हैं यहां फिर आपके एक्जाम कैंसल करवा के जो पहले आपका रिजल्ट जैसे पिछली बार दिया गया था वैसे ही दिया जा सकता है बच्चो और सीबीएसी को जैसे हमेशां एंपी फॉलो करता हुआ रहा है तो यह आपके ऑनलाइन एक्जाम की सब्सक्राइब होने में अब देर नहीं लगेगी आप बस अपनी त्यारी पर बढ़े रही है त्यारी मत छोड़िएगा चाहिए एक्जाम कैसे भी हो ठीक हमारा फैसा कोई भी लेटेस्ट खबर आया आपके तक पहुंचाना वीडियो लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक् कि पूर एंपी बोर्ड में एंपी में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है सोदर वो भी सतर्क रहें बचो ठीए बचो में तेंगली वीडियो में बबाए टेक केर